इन दिनों पूरे मालवा निमाड़ में प्याज, लहसुन और आलू के भाव नहीं मिलने से क्षेत्र के करीब 20 जिलों के किसान चिंतित हैं। मंडियों में लहसुन एक रुपया, प्याज पाँच रुपये तो आलू छः से सात रुपये किलो में बिकने से किसानों की लागत नहीं निकल पा रही। इससे किसानों में आक्रोश है। संयुक्त किसान मोर्चा ने आलू, प्याज और लहसुन का निर्यात खोलने की मांग की है। मोर्चे के अनुसार कई जगह आंदोलन शुरू हो गए हैं। इंदौर में भी आंदोलन की रूपरेखा बनाई जा रही है। संयुक्त किसान मोर्चा के श्री राम स्वरूप मंत्री और श्री बबलू यादव ने मीडिया को कहा है कि दो माह पूर्व इंदौर के सांसद श्री शंकर लालवानी ने मीडिया से चर्चा में कहा था कि उन्होंने देश के कृषि मंत्री और वाणिज्य मंत्री से चर्चा की है और किसानों की शिकायत उन तक पहुंचा दी है कि आलू, प्याज और लहसुन के भाव अत्यंत गिर जाने से किसान परेशान हैं, जिस पर दोनों मंत्रियों ने विश्वास दिलाया है कि आलू, प्याज और लहसुन का निर्यात खोल दिया जाएगा, जिससे इन वस्तुओं के भाव फिर से ठीक हो जाएं और किसानों को नुकसान ना हो। श्री लालवानी ने यह भी कहा था कि निर्यात खोलने के आदेश निकाले गए हैं, जबकि हकीकत ये है कि दो महीने बीत चुके हैं, ना तो कोई आदेश पहुंचा है और ना ही कोई निर्यात चालू हुआ है और ना ही आलू, प्याज और लहसुन के दाम बढ़े हैं। किसान नेता द्वय ने कहा है कि अभी भी इंदौर, उज्जैन संभाग की सभी मंडियों में आलू, प्याज और लहसुन अत्यंत नीचे गिर चुके हैं। लहसुन तो 50 पैसे किलो तक बिका है, जिससे किसानों की लागत तो क्या मंडी तक लाने का किराया भी नहीं निकल रहा। इससे पूरे क्षेत्र के किसानों में आक्रोश है। देवास, शाजापुर, उज्जैन, मंदसौर, रतलाम, नीमच आदि जिलों में आंदोलन शुरू हो चुका है। इंदौर में भी संयुक्त किसान मोर्चा आलू, प्याज और लहसुन के लाभकारी मूल्य दिलाने और साथ ही प्याज और सोयाबीन के भावांतर की राशि का भुगतान किए जाने की मांग को लेकर आंदोलन की रूपरेखा बना रहे हैं। आज और सांसद श्री लालवानी से भी मांग की गई है कि वे दो माह पूर्व किए हुए अपने वादे के साथ ही केंद्रीय कृषि मंत्री और वाणिज्य मंत्री द्वारा किए गए निर्यात खोलने के वादे को पूरा करने का प्रयास करें, अन्यथा किसानों के रोष का सामना करना पड़ेगा। Bureau report, market times TV.